हेलो एवरीवन, इस Video Me बात करेंगे Bihar और UP SI के मॉक टेस्ट का सेट नंबर 15, जिसमें हम लोग 50 MCQ देखते हैं। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि ये सेट थोड़ा सा डिले होकर के आ रहा है क्योंकि थोड़ा सा इधर प्रॉब्लम में चल रहा था और यहाँ पे हम लोग का न्यू बैच पेड कोर्सेज भी स्टार्ट हो चुका है, तो वहाँ पे थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है, तो इस वजह से ये थोड़ा आपका क्लास डिले हो गया था। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि आपको ये क्लास रेगुलर अब दे पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं 50 क्वेश्चन से आप कितना स्कोर कर पाते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कल का होमवर्क आपका क्या रहने वाला है। देखिए कल के होमवर्क में हिस्ट्री में दे रहा हूँ कर्नाटक युद्ध। कर्नाटक युद्ध से संबंधित कई सारे पेपर में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कर्नाटक युद्ध कब कब हुआ था, किन के कारणों की वजह से हुआ, तो इन सभी चीज़ों को पढ़ेंगे। बायोलॉजी में हमारा रहेगा मानव रोग। मानव में जो होने वाले रोग होते हैं, जीवाणु, प्रोटोजोआ, विषाणु, इन सभी के कारण आप इसको भी पढ़ लेंगे। टॉपिक वाइज सीरीज में अक्षांश और देशांतर को एक बार कवर करेंगे और करंट अफेयर्स में अप्रैल 2021 को एक बार पढ़ लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स है और उसमें हमको बताना है कि कौन सा कथन सही है। तो अच्छे से पढ़िए और बताइए कि कौन सा यहाँ पे कथन सही होगा। पहले पॉइंट्स की बात करें तो डेंगू प्रोटोजोआ मच्छरों से फैलता है, क्या ये सही है? जी नहीं फ्रेंड्स, ये पॉइंट गलत है। पहली पॉइंट्स की यहाँ पे जो डेंगू है वो कह सकते हैं प्रोटोजोआ से नहीं फैलता है। डेंगू जो होता है वो वायरस के कारण होने वाला रोग है और प्रोटोजोआ से हमारा मलेरिया होता है, तो इस वजह से ये पॉइंट्स गलत है। लेकिन सेकेंड पॉइंट में कोई दिक्कत नहीं कि त्वचा पर लाल चकत्ते और नाक और मसूड़े से खून निकलना डेंगू के लक्षणों में से कुछ है, तो ये सही है। यानी सही आंसर यहाँ पे केवल और केवल 2 होगा। सेकेंड क्वेश्चन की डांडेली वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? डांडेली वन्यजीव अभ्यारण्य का संबंध हो जाता है ऑप्शन डी यहाँ पे कर्नाटक। ठीक है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे, कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निद्रा रोग पैदा करता है। देखिए निद्रा जो रोग होता है हम वो कह सकते हैं कि एक प्रकार से ये प्रोटोजोआ से होने वाला रोग है और इसमें जो प्रोटोजोआ होता है वो कह सकते हैं सिप्नो, ट्रिप्नोसोमा। ठीक है, ट्रिप्नोसोमा के कारण होता है निद्रा रोग। ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। और अगर हम यहाँ पे बात करें फ्रेंड्स कि प्रोटोजोआ से और कौन कौन से रोग होते हैं, जैसे कि सोने की बीमारी तो आपने यहाँ पे देख लिया, एक होता है पायरिया और पेचिस कह सकते हैं, कालाजार और यहाँ पे एक मलेरिया। ये सभी की सभी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि चंद्रगुप्त जैन बने और किसके साथ श्रवण बेलगोला गए जहाँ उनके फ्रेंड्स मृत्यु हो गई थी। आपको पता है कि चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु जो है वो कह सकते हैं श्रवण बेलगोला में चंद्रगिरी पर्वत पर हुआ था, मैसूर में चंद्रगिरी पर्वत पर। तो यहाँ पे कह सकते हो किसके साथ गए थे, भद्रबाहु के साथ। ऑप्शन हम यहाँ पे बी को टिक करेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वैदिक काल में किन लोगों को पाणी बताया गया है? वैदिक काल में किन लोगों को पाणी बताया गया? जो लोग व्यापार को नियंत्रित किया है उन लोगों को, यानी ऑप्शन ए करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है?
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर हम बात करें ईस्ट इंडिया एसोसिएशन दादा भाई नौरोजी बिल्कुल सही है। शारदा सदन रामाबाई ने किया था, बिल्कुल सही। खुदाई खिदमतगार अब्दुल कलाम यहाँ पे कह सकते हैं गफ्फार खान के द्वारा, बिल्कुल ये भी सही है। यहाँ पे कोई भी ऐसा नहीं है जो कि गलत है, सही नहीं है, यानी कि ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट प्रश्न है कि स्वदेशी आंदोलन भारत में बताइए कि किसके द्वारा शुरू किया गया था। स्वदेशी आंदोलन जो है वो लॉर्ड कर्जन के समय में 1905 में स्टार्ट हुआ था और इसका कारण ये था बंगाल विभाजन के विरोध में आंदोलन स्टार्ट किया गया था, स्वदेशी आंदोलन। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। एलोरा गुफाओं के स्मारक का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? एलोरा गुफाओं के स्मारक का संबंध हम कह सकते हैं किससे है? तो बौद्ध से भी, जैन से भी और हिंदू से, यानी उपरोक्त सभी। Option D will be correct answer. निम्न में से किसने दिल्ली में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किया था? स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था दिल्ली में? और आपको ये भी ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि स्वदेशी आंदोलन के कारण ही 1907 के सूरत अधिवेशन में जो कि गरम दल और नरम दल दो भागों में विभाजित हुए थे। और यहाँ पे सही आंसर होगा सैयद हैदर राजा जो थे वो दिल्ली में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किया था। नेक्स्ट वन है कि पानी में निम्नलिखित लवणों की किसकी उपस्थिति जो है वो ब्लू बेबी सिंड्रोम या फिर नील शिशु संलक्षण का कारण बनती है। जो ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है वो किसके कारण होता है? अगर पानी में नाइट्रेट की मात्रा अधिक होती है तब हम कहते हैं कि ब्लू बेबी सिंड्रोम हो जाता है। नेक्स्ट वन है कि 1925 में सरकार द्वारा गठित भारतीय आर्थिक जांच समिति के अध्यक्ष कौन थे? भारतीय आर्थिक जांच समिति के अध्यक्ष कौन थे? राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा एम विश्वेश्वरैया। ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, एम विश्वेश्वरैया। नेक्स्ट वन, लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध वह चेर शासक कौन था जिसने कह सकते हैं पत्नी या फिर कनकी, ठीक है, कनकी के मंदिर का निर्माण कराया था। पत्नी के मंदिर का निर्माण कराया था और वो कह सकते हैं Senguttuvan. Right answer will be option C. Next प्रश्न है कि चोलों की पहली सामुद्रिक विजय श्रीलंका विजय करने एवं नौसेना के गठन का श्रेय किसको दिया जाता है? तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा राजराज प्रथम, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अकबर के दरबार के सुलेखाकार का नाम क्या है जिसने कह सकते हैं जरी कलम या फिर स्वर्ण कलम के नाम से सम्मानित किया गया? तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, जरी कलम के नाम से जो जाना जाते हैं मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को जाना जाता है, जबकि श्री कलम की उपाधि अब्दुल समद को दी गई थी, ये भी ध्यान रखेंगे। सही आंसर यहाँ पे सी होगा। जैन ग्रंथ कल्प सूत्र के रचयिता कौन थे? जैन ग्रंथ कल्प सूत्र के रचयिता कौन थे? Right answer will be option A Bhadrabahu. Next प्रश्न ये कह रहा है कि किस काल में अछूतों की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई?
तो देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, उत्तर वैदिक काल में अछूतों की अवधारणा स्पष्ट रूप से ऑप्शन बी करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट वन क्या कह रहा है कि मराठा सचिवालय कहलाता है। मराठा सचिवालय कहलाता है, तो मराठा सचिवालय को फाद कहते हैं, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन कि चोल काल में कणीमय का अर्थ क्या है? चोल काल में कणीमय का अर्थ क्या होता था? भू राजस्व या फिर लगान, ऑप्शन ए को टिक करेंगे, भू राजस्व या फिर लगान। सिरसा के बारे में क्या असत्य है? सिरसा के बारे में क्या असत्य है? तो देखिए, शेरशाह ने उपज का एक बटा तीन भाग कर के रूप में निर्धारित किया। शेरशाह के समय में किसानों की जरिमाना, सर्वेक्षण शुल्क और तथा कह सकते हैं मुहासी लाना यानी कि कर संग्रह शुल्क भी चुकाना पड़ता था। और साथ ही साथ भूमि की पैमाइश हेतु शेरशाह ने बत्तीस अंक वाले सिकंदरी गज एवं सन की छड़ी का प्रयोग किया। ये तीनों के तीनों करेक्ट है, लेकिन ऑप्शन डी गलत है कि शेरशाह ने सासाराम में एक सुंदर किले का निर्माण नहीं, आपको पता है कि सासाराम में इनका मकबरा है, तो ये पॉइंट्स हमारा गलत हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आपको जब तक सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन नहीं रखेंगे तो नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम नहीं मिलेगी। नेक्स्ट वन क्या है कि तुगलकनामा के रचक रचनाकार कौन थे? तुगलकनामा के रचनाकार के रूप में हम लोग अमीर खुसरो को जानते हैं। सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होगा। हाइड्रोपोनिक्स संबंधित है। देखिए, हाइड्रोपोनिक्स की अगर हम बात करें तो हाइड्रोपोनिक्स का संबंध ये होता है कि बिना मिट्टी के पौधों की वृद्धि जो करने की विधि होती है उसको हम लोग कहते हैं hydroponics. Option A correct answer होगा, बिना मिट्टी के पौधों की वृद्धि करने की प्रक्रिया या फिर तकनीक। स्वदेश वाहिनी के संपादक कौन थे? स्वदेश वाहिनी के संपादक के रूप में हम लोग के रामकृष्ण पिल्लई को जानते हैं। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत बिना मुकदमा और दोष सिद्ध के ही विधि न्यायालय ने किसी भी व्यक्ति को कैद करने के प्राधिकार सरकार को दिया गया था, जिसे हम लोग काला कानून के नाम से भी जानते हैं, और वो था उन्नीस सौ उन्नीस का रॉलेट एक्ट। ठीक है, ये यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न है कि ग्यारहवीं सदी के भारत का दर्पण किसे कहा जाता है? ग्यारहवीं सदी के भारत का दर्पण किसे कहा जाता है? किताबुल हिंद। और हम लोग कई बार बात कर चुके हैं किताबुल हिंद के रचनाकार, तो आज मैं आपसे पूछता हूँ, जल्दी से कमेंट्स करके बताइएगा किताबुल हिंद के रचयिता कौन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीस सितंबर सत्रह सौ सोलह को मुगल बादशाह फर्रुखसियर द्वारा ब्रिटिश कंपनी के नाम पर फरमान जारी किया गया था, तो इस फरमान के संबंध में क्या सही है बताइए। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं यहाँ पे तीनों के तीनों कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। इसमें क्या था कि कंपनी को केवल तीन हज़ार रुपये में वार्षिक खराज पर निःशुल्क व्यापार करने का अधिकार मिला। इसके द्वारा कलकत्ता के आसपास के गांवों को किराए पर खरीदने की अनुमति मिली और इसके द्वारा बंगाल के शाही मुद्रालय में सिक्का ढालने की अनुमति मिली। यहाँ पे तीनों के तीनों बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है कि भारतीय दर्रों की अवस्थिति के संबंध में बताइए कि यहाँ पे क्या सही होगा।
देखिए लिपुलेख दर्रा की बात करें तो ये उत्तराखंड में बिल्कुल सही है। माना दर्रा ये हमारा गलत है क्योंकि माना दर्रा भी उत्तराखंड में ही है। तुजु दर्रा हम कह सकते हैं ये हमारा सिक्किम में नहीं पड़ता, तुजु दर्रा मणिपुर में पड़ता है, तो यहाँ पे ये पॉइंट्स भी गलत है। और जरेपला दर्रा सिक्किम में, यानी सही आंसर हमारा क्या होगा, एक और चार, एक और चार ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि मंगानियर नामक जनजातीय समुदाय बताइए। मंगानियर नामक जनजातीय समुदाय का संबंध क्या होगा? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है मंगानियर जो है वो पश्चिमोत्तर भारत में अपनी संगीत परंपरा के लिए विख्यात है। Option B will be correct answer. Next question की प्रदीप्त वृत्त किसे कहते हैं? सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन, प्रदीप्त वृत्त के रूप में हम लोग किसे जानते हैं? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है जो कि ऑप्शन सी, यानी कि ग्लोब पर वह वृत्त जहाँ पर दिन तथा रात को विभाजित करता है। यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। निम्न में से कौन सा रंग सबसे कम तरंग दैर्ध्य रखता है? सबसे कम तरंग दैर्ध्य रखता है और वो रंग कौन सा है? ऑप्शन सी बैंगनी। और मैं आपको कई बार बता चुका हूँ जो हमारा श्वेत प्रकाश है प्रिज्म से होकर गुजरता है तो सात रंगों में विभक्त होता है और इन सात रंगों में सबसे जो ज़्यादा तरंग दैर्ध्य होता है वो होता है लाल कलर का और सबसे कम जो होता है वो बैंगनी कलर का, यानी जो सबसे ज़्यादा विचलित होगा उसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम होगा। यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नीचे दिए गई घटनाओं का सही कालानुक्रम कूट से ज्ञात करें। तो देखिए यहाँ पे करेक्ट क्या होगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन अगर हम बात करें तो ये आपका 1930 से संबंध होगा। व्यक्तिगत सत्याग्रह 1940 से, क्रिप्स मिशन की बात करें तो ये भी हमारा 1942 है और ये भी हमारा 1942 है। लेकिन क्रिप्स मिशन जो भारत आया था वो मार्च 1942 में आया था, जबकि भारत छोड़ो आंदोलन अगस्त 1942 में हुआ था। तो हम कह सकते हैं कि एक दो तीन चार यहाँ पे बिल्कुल सही है और इसको हम डिटेल में यहाँ पे देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी तरीके से मैंने लिख रखा है। सविनय अवज्ञा आंदोलन 12 मार्च 1930 को स्टार्ट हुआ था, कह सकते हैं दांडी मार्च, और जो कि 6 अप्रैल को ख़त्म हुआ था। व्यक्तिगत सत्याग्रह अक्टूबर 1940 में, क्रिप्स मिशन मार्च 1942 और भारत छोड़ो आंदोलन अगस्त 1942। अगला प्रश्न कि समान आवेशों में क्या होता है? जब समान आवेश होंगे, यानी कि अगर हम एक समान आवेश क्यू है और एक समान आवेश क्यू इस भी है, तो दोनों एक दूसरे पे क्या करेंगे, प्रतिकर्षण करेंगे। ये दोनों एक दूसरे से कभी टच नहीं करेंगे, ये ये इधर भागेगा तो ये इधर भागेगा। लेकिन अगर विपरीत आवेश होता, यानी अगर इस पर प्लस होता और इस पर अगर निगेटिव चार्ज होता तो ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, ये दो ये भी इधर आ जाता या फिर ये दोनों इधर चल जाते, ये दोनों एक तरफ आ जाते, अट्रैक्ट करता। तो समान आवेश हमेशा प्रतिकर्षण करते हैं, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न, किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति सबसे कम कहाँ होती है?
यानी अगर हमारा कोई चुंबक है, अगर ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, तो आप ये बताइए कि इसका आकर्षण शक्ति जो है वो सबसे कम कहाँ पे होगा। अगर ये लोहे का टुकड़ा है तो ये सबसे ज़्यादा कहाँ पर, सॉरी सबसे कम कहाँ पर अट्रैक्ट होगा। तो इसका जो मध्य है, मध्य में सबसे कम अट्रैक्ट होगा, यानी ये इधर ज़्यादा खींचेगा, ये इधर ज़्यादा खींचेगा, लेकिन यहाँ पे ये बहुत कम इसकी शक्ति होती है। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है कि ट्रांसफार्मर के क्रोड बनाने के लिए निम्नलिखित पदार्थों में से कौन सा अधिक उपयुक्त होता है। तो ट्रांसफार्मर के क्रोड बनाने के लिए नर्म लोहे का हम लोग अधिक प्रयोग करते हैं, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि एक नॉटिकल मील बराबर होता है, बताइए एक नॉटिकल मील किसके बराबर होता है। तो 1.852 यहाँ पे करेक्ट होगा किलोमीटर। अगर मीटर में बात करें तो 1852 यहाँ पे मीटर होता है। सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ये बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसके शासनकाल के दौरान आयोजित बौद्ध परिषद में बौद्ध धर्म हीनयान और महायान संप्रदाय में विभाजित हो गया था। तो आपको पता होगा कि जब चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था कनिष्क के कनिष्क के समय में, जो कि कश्मीर के कुंडल वन में आयोजन किया गया था प्रथम शताब्दी में, तो उस वक्त बौद्ध धर्म हीनयान और महायान संप्रदाय में विभाजित हुआ था। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो गया। लेकिन कभी-कभी क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि कनिष्क किस संप्रदाय से संबंध रखता था, तो वो महायान संप्रदाय से संबंध रखता था। ठीक है, नेक्स्ट वन, मनुष्य के अधिकारों का घोषणा का संबंध बताइए। मनुष्य के अधिकारों की घोषणा का संबंध क्या है? फ्रांसीसी क्रांति, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी? तो सत्रह सौ नवासी में हुआ था, ये ध्यान रखिएगा। अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान विलियम टेलर और विंसेंट आयर किस राज्य से जुड़े थे? यानी जो आपको पता है कि अंग्रेजों की तरफ से विद्रोह को दबाने के लिए काफ़ी कोशिश की गई थी, तो विलियम टेलर और विंसेंट आयर का संबंध रहा था Bihar से, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की किस देश ने पाकिस्तान को चेतावनी दी थी कि भारत पाकिस्तान युद्ध पाकिस्तान की एकता के लिए आत्मघाती कार्यप्रणाली है? तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा, सोवियत संघ। ठीक है, सोवियत संघ यानी कि वर्तमान में इसको हम लोग रूस के नाम से जानते हैं। टीपू सुल्तान और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मंगलौर की संधि पर किस वर्ष हस्ताक्षर किया था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन, हम किसे टिक करेंगे, ऑप्शन डी, यानी कि सत्रह सौ चौरासी में मंगलौर की संधि हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की निम्नलिखित नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स को पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन यहाँ पे सही आंसर है। देखिए पहला पॉइंट कह रहा है कि संसद का गठन राष्ट्रपति और दोनों सदनों यानी लोकसभा और राज्यसभा के साथ मिलकर के होता है। यानी कि जो संसद होते हैं उसमें तीन चीज़ें होती हैं, एक तो राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। ठीक है, बिल्कुल सही है। सेकेंड पॉइंट है कि राष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता, ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे कह सकते हैं कि दोनों के दोनों सही है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाए। नेक्स्ट वन की धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के किन अनुच्छेदों में वर्णित है? धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो संविधान के किन अनुच्छेदों में वर्णित है?
तो हम कह सकते हैं 14 से 18 जो होता है वो समानता का अधिकार, 19 से 22 स्वतंत्रता का अधिकार, 23 से 24 शोषण के विरुद्ध अधिकार और 25 से जो 28 होता है वो स्वतंत्र, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। Option D will be correct answer. Next question, निम्नलिखित में से कौन सा विषय जो कि राज्य सूची में नहीं है? तो देखिए राज्य सूची में नहीं है कौन, तो जन्म और मृत्यु पंजीकरण ये संघ सूची के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट पॉइंट की राज्य नेक्स्ट वन है कि राज्य नीति निदेशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा जो कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संदर्भ में संबंधित है? अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संदर्भ में संबंधित कौन सा है? तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा आर्टिकल 51। ठीक है, 51 यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है, जो कि इक्यावन का संबंध अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से है। राजस्थान की किस नदी को वन की आशा के नाम से जाना जाता है? वन की आशा के नाम से किस नदी को जाना जाता है? और वो है बनास। ठीक है, बनास यहाँ पे करेक्ट आंसर को। लुप्त प्राय प्रजातियों के संरक्षण के लिए प्रयोगशाला स्थित है। लुप्त प्राय प्रजातियों के लिए प्रयोगशाला जो कि कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन सी हैदराबाद में। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से कौन सी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी नहीं, नदियां हैं? बताइए, ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां हैं तो दिबांग भी है, कमिंग भी है और लोहित, यानी कि तीनों के तीनों होगा। ऑप्शन डी को टिक करेंगे। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट है। सर्चलाइट अखबार निकालना किसने प्रारंभ किया था? देखिए सर्चलाइट अखबार निकालना किसने प्रारंभ किया था? तो हम यहाँ पे कह सकते हैं राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, सच्चिदानंद सिन्हा और हसन इमाम ने। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ने से पहले कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूँ। जैसा कि आपको पता है फ्रेंड्स कि वीकेंड जो कि हमारा वीकेंड स्पेशल ऑफर चल रहा था, लेकिन आज क्या हुआ कि हमारे एप्लीकेशन में कुछ थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गया, इशू आ गया, जिस वजह से काफ़ी बच्चे ने कोर्सेज़ को परचेज नहीं कर पाए। तो हमने ये सोचा कि फ्रेंड्स जो भी बच्चे आप कोर्सेज़ को नहीं ले पाए हैं, अभी भी हमारा ऐप अब बिल्कुल ठीक हो चुका है, आप चाहो तो आप जा कर के जो भी कोर्सेज़ आप ले सकते हो, लेकिन उस कमी को देखते हुए हम लोगों ने एक्सटेंड कर दिया है फ्रेंड्स। आप कल तक जो कि आपके सारे कोर्सेज़ 149 में रहेंगे, सिर्फ कल तक ध्यान रखिएगा, सिर्फ कल तक आप 149 के साथ सारे कोर्सेज़ को परचेज कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपका जो भी इस प्राइस होगा थोड़ा सा बढ़ जाएगा। तो आप जल्दी से अगर लेना चाहते हैं तो आप जल्दी से जा कर के ले लीजिएगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट आपका सबसे ज़्यादा उसमें हो जाता है मैथ्स की क्लास। मैथ्स की क्लास बहुत कम कीमत में आपको प्रोवाइड करा दे रहा हूँ, अगर आप इंटरेस्ट रखते हैं तो मैथ्स की क्लास को हमारी ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए फिलहाल बात करते हैं ये एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या कहते हैं। एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या कहते हैं? एंजाइम के प्रोटीन भाग को एपो एंजाइम कहा जाता है। C will be correct answer. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति स्वेच्छापूर्वक शरीर की व्यक्तिगत प्रति, प्रतिरक्षा के अधिकार के उपयोग में मृत्यु कारित कर सकता है, किस धारा में?
तो इसका संबंध होगा धारा जो कि 100, यानी ऑप्शन बी करेक्ट होगा। और इससे संबंधित जो भी पॉइंट्स हम यहाँ पे मैंने लिख रखा, आप इसको चाहो तो पढ़ सकते हो कि धारा संतानवे, निन्यानवे और 103 के अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आती है, आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि निम्न प्रावधानों में से किसमें व्यक्तिगत शारीरिक प्रतिरक्षा का विस्तार मृत्यु को छोड़कर अन्य कोई भी हानि करने तक होता है। तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, धारा 101। और ये दोनों धारा फ्रेंड्स जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे यूपीएसआई के एग्जाम्स में, तो मैंने वहाँ से ही लिया था। तो उम्मीद करता हूँ कि काफ़ी आपने अच्छी स्कोरिंग कर ली होगी। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल को यार सब्सक्राइब जरूर करके रखें, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ वीडियो को आप देखते हो, सब्सक्राइब नहीं करते हो, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और एक क्यूज का क्वेश्चन है कि कावेरी, विजया और लालमती निम्नलिखित में से किस अनाज के बीज की किस्म है। तो कमेंट्स करके इस क्वेश्चन का राइट आंसर ज़रूर बताएं। फिलहाल हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.